इरान के इस्राइल पर 13 अप्रेल 2024 के हमले के बाद से ही मिडलीस्ट में एक बड़े युद्ध का खत्रा मन्रा रहा है। इरान का कहना है कि अब अगर इस्राइल ने दोबारा इरान पर हमला करने की जुरुत की तो अगला हमला इससे भी ज्यादा भयानक होगा। वहीं दूसरी तरफ इस्राइली PM की अगवाई में वार कैबिनेट की एक बैठक हुई है जिसमें इरान पर जवाबी हमला करने की बात साफ हो गई है। कुछ जानकारों का कहना है कि इस्राइल इरान के परमानू ठिकानों पर हवाई हमले कर सकता है। लेकिन अमेरिकी राश्रपती जो बाइडन का कहना है कि वो इरान पर जवाबी हमले के पक्ष में नहीं है और अगर इस्राइल ऐसा करता है तो अमेरिका इस्राइल का साथ नहीं देगा। लेकिन अब बड़ा सवाल ये है कि अगर इरान और इसराइल में युद्ध होता है तो किसका पल्ला भारी रहेगा इस सवाल का जवाब जानने के लिए हमें इसराइल और इरान की सेने ताकत के बारे में बारी किसे जानना होगा जिससे ये साफ हो पाएगा कि आखिर मिडलीस्ट में असली बाहु बली कौन है सबसे पहले बात करते हैं इसराइल और इरान की सेना की तो आपको बता दें कि इसराइल के पास एक लाग सतर हजार सक्रिय सैनिक है जबकि इरान का ये आखड़ा इसराइल से कहीं ज्यादा है इरान के पास 6,10,000 सैनिक है इसराइल के पास 4,65,000 रिजर्फ सेना है जबकि इरान के पास इसकी संख्या 3,50,000 है इसराइल के पास 35,000 अर्दसैनिक बल है तो वहीं एरान के पास दो लाग बीस हजार अर्धसैनिक बल है अब बात आती है इसराइल और एरान की एरफोर्स की तो आपको बता दें कि इसराइल के पास कुल 612 एरक्राफ्ट्स है जबकि एरान के पास 551 इसराइल के पास 241 रडाकु जहाज हैं तो इरान के पास 186 हैं इसराइल के पास Special Mission Aircraft 23 हैं तो इरान के पास सिर्फ 10 इसराइल के पास Trainer Aircraft की संख्या 155 है जबकि इरान के पास ये सिर्फ 102 है इसराइल के पास टेंकरों का बेड़ा 14 है जबकि एरान के पास 60 टेंकर्स है इसराइल के पास कुल 146 हेलिकॉप्टर्स है तो एरान के पास 139 हेलिकॉप्टर्स है इसराइल के पास 48 लड़ाकू हेलिकॉप्टर्स है जबकि एरान के पास इनकी संख्या मातर तेहरा ही है अब बात आती है इसराइल और इरान की जमीनी ताकत की तो इसराइल के पास कुल 1370 टैंक्स है जबकि इरान के पास ये आंकड़ा 19996 टैंक्स का है इसराइल के पास 43407 सेन्नेवाहन है जबकि इरान के पास 65765 है इसराइल के पास सेल्फ प्रोपेल्ड आर्टिलरी 650 है तो इरान के पास सिर्फ 580 है इसराइल के पास 150 रॉकेट आर्टिलरी है तो इरान के पास ही संख्या 775 हो जाती है अब बात आती है इसराइल और इरान की नौसैनिक ताकत की तो आपको बता दे कि इस्राइल के पास कोई भी फ्रिगेट नहीं है जबकि एरान के पास इनकी संख्या साथ है इस्राइल के पास साथ कॉर्विटीज हैं जबकि एरान के पास तीन है इस्राइल के पास कुल पांच पंडुबी है जबकि एरान के पास साथ पंडुबिया है इसराइल के पेट्रोलिंग जहाजों की संख्या 45 है जबकि एरान के पास पेट्रोलिंग जहाज की संख्या 21 है इसराइल के पास एक भी बारूद बिच्छाने वाला माइन वारफेर नहीं है जबकि एरान के पास इनकी संख्या सिर्फ एक है आपको बता दे कि ये जो आंकडे हमने आपको बताए हैं वो 9 फरवरी 2024 के आंकडे हैं जो ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2024 से लिए गए हैं लेकिन युद्ध में टेकनोलोजी के लिहाज से इसराइल इरान से कहीं आ गए है यहां तक कि पूरी दुनिया में इसराइल की सेना सबसे हाई टेक मानी जाती है